हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ भरवा बैंगन की रेसिपी। देखिए, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और मैंने बिना प्याज यूज किए इन्हें बनाया है। तो मैंने किस तरीके से बनाया है अभी मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी इसकी रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है ये बैंगन और इन्हें अच्छे से धोकर एक कपड़े पर सुखा लिया है। और उसके बाद इन बैंगन के मैं चार पीस कर लूँगी, बीच से डंठल से जुड़े रहना है। ये देखिए इस तरीके से। और बैंगन को अच्छे से चेक कर लेना है क्योंकि बैंगन कितना भी अच्छा साफ़ हो उसके अंदर कीड़ा निकल ही जाता है। तो बैंगन को अच्छे से चेक करते हुए इस तरीके से चार पार्ट में उसे कर लेना है। अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने बैंगन में भरने के लिए सिर्फ नमक, हल्दी और हींग लूँगी। तो नमक लेना अपने बैंगन के अकॉर्डिंग, जितने आपके बैंगन हैं, और हल्दी भी उसी हिसाब से लेनी है। और इसमें डाल देनी है थोड़ी सी हींग। तो मैं बैंगन में भरने के लिए सिर्फ ये तीन चीज़ें यूज कर रही हूँ, बाकी मसाले मैं अपनी ग्रेवी में डालूंगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैंगन में अच्छे से चारों तरफ से डाल देंगे। ये देखिए बैंगन खोल के अच्छे तरीके से इसमें हमें नमक, हल्दी और हींग लगा देनी है। तो इस तरीके से मैं अपने सारे बैंगन तैयार कर लूँगी। तो अब मेरे हमारे ये बैंगन सारे तैयार हो चुके हैं। तो अब हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। ग्रेवी के लिए मैंने सबसे पहले ये मोटे मोटे पीस में टमाटर काट लिए हैं, इन्हें डाल दूँगी जार में। अब इसमें डाल दूँगी मैं दो साबुत लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक। देखिए नमक मैंने बैंगन में भी डाला तो उसी हिसाब से डालना है जितना ग्रेवी में नमक हो जाए। ये डाल दी थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी डाल दूँगी इसमें हींग और थोड़ा सा डाल दूँगी इसमें जीरा। और अब इसका एक पेस्ट बना लूँगी। तो चलिए पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब हम लोहे की कढ़ाई ले लेते हैं। लोहे की कढ़ाई में मैं थोड़ा सा चलाऊँगी सरसों का तेल बैंगन को फ्राई करने के लिए। अब आप अब मैं इसमें डाल दूँगी गर्म होने के बाद बैंगन। अगर आपके बैंगन सारे एक ही बार में आ जाएं तो एक ही बार फ्राई कर लीजिए, अगर दो बार में आते हैं तो दो बार। देखिए मेरे सारे बैंगन एक ही बार में आ जाएंगे तो मैं एक ही बार इन्हें कढ़ाई में डालकर उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लूँगी। देखिए जब आप इस तरीके से बैंगन बनाएंगे तो खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं। आप चाहे तो इन्हें ब्रेकफास्ट में, चाहे तो लंच बॉक्स में और चाहे तो डिनर में दाल के साथ सर्व कर सकते हैं। अब ये देखिए मैं बैंगन को अच्छे से दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लूँगी। देखिए जब बैंगन एक बार फ्राई हो जाएंगे तो उसके बाद हमारे बैंगन को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ग्रेवी में इन्हें ज़्यादा टाइम पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये ऑलरेडी पक चुके होंगे और ग्रेवी भी हमारी तैयार होगी। तो ग्रेवी में इन्हें डालकर सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए पकाना होता है। जब आपको लगने लगे कि हमारे बैंगन पक गए हैं, इन्हें तभी निकालना है। तो देखिए मेरे बैंगन अब जैसे जैसे पक गए हैं मैं वैसे वैसे उन्हें दो दो करके इस तरीके से निकालूंगी एक पेपर पर। जो एक्स्ट्रा चिकनाई है ये पेपर उस चिकनाई को सोख लेगा।
ये देखिए इस तरीके से तो मेरे बैंगन सारे पक गए हैं, मैंने सारे निकाल लिए हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ, ये मेरे बैंगन हो गए हैं तैयार फ्राई करने के लिए। अब जो कढ़ाई में एक्स्ट्रा चिकनाई है वो मैं कटोरी में निकाल लूँगी, ये देखिए। और कढ़ाई में बस थोड़ी सी चिकनाई छोड़नी है। अब ये मेरे बैंगन हैं तैयार और ये मैंने ली है ग्रेवी के लिए थोड़ी सी दही और थोड़ा ये मेरा हो गया है टमाटर का पेस्ट तैयार। तो अब इन तीन चीज़ों से ही हमारे बैंगन तैयार हो जाएंगे। अब कढ़ाई में ये सरसों का तेल है, ये ऑलरेडी गर्म है, तो इसमें डाल देंगे हम अपना पेस्ट टमाटर का और अच्छे से चलाते हुए जब तक ये चिकनाई ना छोड़ दे इसे भून लेंगे। जब ये चिकनाई छोड़ देगा उसके बाद डाल देनी है इसमें दही। देखिए मसाले को बहुत ही अच्छे से भूनना है, क्योंकि जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगे उतना ही टेस्टी बनेंगे हमारे बैंगन। तो देखिए मसाले ने चिकनाई छोड़ दी है। अब इसमें डाल दूंगी मैं दही और दही को डालने के बाद बराबर चलाते रहना है, एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो दही फट जाएगी और मसाला ख़राब हो जाएगा। इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। ये देखिए थोड़ा सा पानी डाल दिया और अब इसे बराबर जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए चलाते रहना है। जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा तो उसमें डाल देने हैं हमें अपने बैंगन। देखिए ग्रेवी को थोड़ा सा पतला ही रखिएगा, क्योंकि ये रखने के बाद थोड़े से टाइट हो जाते हैं तो फिर ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। अब ये देखिए ये इसमें धीरे धीरे करके मैं अपने सारे बैंगन छोड़ दूँगी और इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अब इसे ढक्कन बंद करके हम चार से पाँच मिनट के लिए पका देंगे। अब इन्हें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बनने में, चार से पाँच मिनट में ये तैयार हो जाएंगे। तो बस एक बार इन्हें देख लेना है और गैस को कर देना है बंद। ये देखिए ये बैंगन तैयार हैं, कलर भी अच्छा आया है, खाने में बहुत टेस्टी बने हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए एक बार। आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।